बहुत अच्छा क्यूशन है और I hope आपके समझ में आ जाएगा एक अंटी थी अंटी वो नहीं थी चुछती है न एन एंट मुज फ्रोम ए ट्राइंगल विट साइड से लेंग से 345 मेंटेनिंग ए डिस्टेंस ओफ वन सेमी प्रोम साइड्स ओफ ट्राइंगल फायर टोटल डिस्टेंस गूरेट बायन घिस्ट जिसके एकंट धूरी से एकचाती है वसे इंटेंस में rendered धुह ना बहुत ही आपको यह देखे कि मज़ा तो आई जाएगा आपको तो सर इसको किस तरीके से करेंगे कोई भी ट्राइंगल ले लेते जिसकी साइड अलग अलग है आप आप आए यह वह समझेगा इकल साइड हम साइड तो हम लिखेंगे तो क्या साइड लिखेंगे इसकी यह इस दिबाल इसको और देख लिजिए कोई और दूसरा ट्राइंगल आपको नज़र आता है यह ले लिजिए फिर इसको छोड़िएगा इसको छोड़ दीजिएगा तो हमारी बाते यहां तक हो जाएगी यह क्या है हमारा यह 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 कोई दिक्कत नहीं है इसको थोड़ा सा गुमा लेंगे हम प्रकुछ नहीं पड़ता और गुम जावाई वालिया अब देखिए का अब आजवाब यह आपकी थ्री है क्या मजा आते ही कि यहां मुझे एक सेंटिमेटर तक चलना है डिस्टेंस मेंटेन रखती है वो यह भी एक सेंटिमेटर है और यह भी इसका एक सेंटिमेटर है ज्यादा होगा ना तो एक सेंटिमेटर हम यहां लेते हैं देख लिएगा अवे एक सेंटिमेटर है अब आप मेरे को एक बात बता दिएगा यह भी एक सेंटिमेटर होगा यह भी एक सेंटिमेटर होगा यह भी एक सेंटिमेटर होगा और यह भी एक सेंटिमेटर होगा यहां कोई दिक्कत है तो आप बोलिएगा छोटी छोटी बाते हम कर लेते हैं यहां कोई दिक्कत नहीं है सर हमारे यहां भी कोई दिकत नहीं है यहां कोई दिकत नहीं है यहां कोई दिकत नहीं है और यहां भी कोई दिकत नहीं है कि सर क्यों नहीं है यहां दिकत क्योंकि सर हम इतना जानते हैं कि इतनी बाते समझ में आगी हैं तो आप मेरे को समझा दीज़ीगा कि चीटी कितनी खतनाग थे हैं कितनी दूरी तैक ही हैं मेरे को एक बात बता जीए तो सर अप इसको क्या बोलोगे इसको इसको क्या बोलोगे तो इसको हम बोल लेंगे आप बता दीजिएगा हम इसको 90 डिगरी बोलेंगे और इसको भी 90 डिगरी बोलेंगे अरे दोने 90 है ये भी 90 है और ये भी 90 है क्या ये 90 है ये 90 है इसको A माल ले जिएगा इसको B माल ले जिएगा इसको C माल ले जिएगा कोई दुखदर्द नहीं होगा आपके अच्छा यह 90 है तो आप मेरे को यह बता दीजाएगा यह इंगल टोटल कितना हो जाएगा यह यह और यह यह दोनु आसोरी तो यहिए 90 है यह 90 है तो नहीं हो गया। यह हो जाएगा यह हो जाएगा यह पाय माइनस सी क्यों टोटल क्या है तो भाई इतना तो यह यह बता सकते है आप कि यह हो जाएगा आपका पाई पाई माइनस एक और यह हो जाएगा आपका पाई माइनस बी पाई माइनस बी अच्छा यह लेंट आपको पता है यह लेंट आपको पता है यह लेंट पता है तो यह आपको आरक नजर नहीं आ रहे हैं अरे यह आरक नजर नहीं आ रहे हैं क्या आक आ रहे हैं तो लिख दिज आपको पता है ने इस बात का यह दोरी भी वन है यह दिस्टेंस भी वन है यह दिस्टेंस भी वन है यह पड़ी हुई थी पता नहीं किससे पड़ी थी लेकिन क्या होता आपका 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 फॉर्मला क्या होता है आप बता दीजेगा जल्ड़ी टाइप कीजेगा मैं तो लिखी दूंगा और यह हो जाएगा आपका इंगल पाइवाइट टू ओस नो पाई माइनस ए ले ले लेते हैं एक का निकालते हैं और रेडियस इसकी आर है तो अब जो डिस्टेंस आपसे पूछना चाहरा है ना डिस्टेंस जो जाएगा एक हो जाएगा एक और पाई माइनस ए और रेडियस वन है तो यह पाई माइनस ए हो जाएगा और डिस्टेंस क्या हो जाएगा देखो इतने तो यह चली थ्री प्लस कितनी यह चली 4 प्लस यह 5 प्लस आर कितना हो जाएगा यह का Pi – A प्लस Pi – B प्लस Pi – C और यह और वोल कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 7, 12 में प्लस 3 pi minus A इतना हो गया है तो आप छोटी छोटी बाते कर सकते हो ना, कर सकते सारी बाते कर सकते, 12います 3pr minus a plus b equals to क्या होता है, a plus b plus c triangle k, पाई हो जाएगा हो गए 哉न्सвर 12 है प्लास ट्वाइ 12 है 12 है प्लास 2 ti 12 है 12 है 12 है प्लास 2 पई हमारा आन्सवर हो गया में